नमस्ते, yoglaxmi ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपको चटपटी कच्चे आम और काबुली चने का अचार बनाना बताऊंगी। अगर आप एक बार इस तरीके से आम का अचार बनाएंगे तो हर साल इसी तरीके से अचार बना के खाएंगे। और साथ ही मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिसे अपनाकर आप अचार को कई सालों तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए अचार बनाना शुरू करते हैं। आम का अचार बनाने के लिए सबसे पहले कच्चे आम को काट के अच्छे से धो लें। मैंने एक किलो कच्चे आम लिए हैं और इन्हें धो के सूखे कपड़े से पोंछ लिया है। ध्यान रहे कि आम में बिल्कुल भी पानी ना रहे, नहीं तो अचार खराब हो जाएगा। अब इसे चार पाँच घंटों के लिए पंखे के नीचे रख देते हैं, जिससे कि आम में जो भी नमी है वो सूख जाएगी। चार पाँच घंटे हो चुके हैं, आम अच्छे से सूख गए हैं। ध्यान रहे कि आम को अच्छे से सुखाना ज़रूरी है, इसीलिए आप आम को अच्छे से सुखाएं। इसके बाद मैं आपको यह बताती हूँ कि हमें अचार में कौन से मसाले डालने हैं। ढाई सौ ग्राम सरसों के तेल, दो चम्मच मेथी दाना, दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच सरसों के दाल, दो चम्मच राई की दाल, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच कलौंजी, डेढ़ सौ ग्राम यानी कि पाँच बड़े चम्मच नमक और डेढ़ सौ ग्राम काबुली चने। काबुली चने डालने से अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा, पर यह बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप नहीं चाहते हैं तो इसे ना डालें। इसके बाद गैस पे कढ़ाई चढ़ाएं और मेथी दाना भून लें। मेथी दाना को ब्राउन होने तक भूनें। मेथी दाना ब्राउन हो गया है, अब इसे कढ़ाई में से निकाल दें और सौंफ भून लें। सौंफ को भी एक मिनट तक थोड़ा ब्राउन होने तक भूनें। सौंफ भी भुना गया है, अब इसे कढ़ाई में से निकाल लेते हैं। इसके बाद सौंफ और मेथी दाने को ठंडा होने के लिए रख दें। मेथी दाना सौंफ ठंडा हो गया है, अब इसे मिक्सर जार में डाल के पीस लें। सौंफ और मेथी दाना पिसा गया है। ये देखिए, इन्हें ऐसा दरदरा पीसना है, इसीलिए इन्हें ज़्यादा बारीक नहीं पीसे। इसके बाद गैस पर कढ़ाई चढ़ाएं और सरसों तेल गरम करें। सरसों तेल इसीलिए गरम कर रहे हैं क्योंकि अचार में गरम सरसों तेल ही डालते हैं, कच्चा सरसों तेल नहीं डालते हैं। सरसों तेल थोड़ा गरम हो गया है, अब इसमें चार लौंग और एक चौथाई चम्मच हींग डालें। ये देखिए, सरसों तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब गैस बंद कर देते हैं और सरसों तेल को ठंडा होने के लिए रख दें। जब तक सरसों तेल ठंडा हो रहा है तब तक आम में मसाले डाल देते हैं। हल्दी पाउडर, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, सरसों की दाल, राई की दाल, अजवाइन डालें, कलौंजी डालें। अब सभी मसाले को अच्छे से मिलाएँ। इसके बाद पिसा हुआ सौंफ और मेथी दाना डालें। इसके बाद गरम किया हुआ सरसों के तेल डाल के अच्छी तरह से मिलाएँ। अब Kabuli chana डाल के अच्छे से मिलाएँ। अगर आप Kabuli chana नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालें, पर अगर आप Kabuli chana डालेंगे तो अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। अचार में थोड़ी मिर्ची कम लग रही है, इसीलिए मैं इसमें इस चम्मच से दो चम्मच मिर्ची डाल रही हूँ। लाल मिर्ची पाउडर आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और दो चम्मच नमक डाल रही हूँ। अभी तक मैंने अचार में टोटल चार चम्मच मिर्ची पाउडर और सात चम्मच नमक डाला है। मैं ज़्यादा मिर्ची खाती हूँ, इसीलिए मैंने चार चम्मच मिर्ची डाली है। अचार में नमक अच्छे से डालें, क्योंकि अगर अचार में कम नमक डालेंगे तो अचार ख़राब हो जाएगा। अब अचार को ढक के तीन दिनों के लिए रख देते हैं। तीन दिनों के बाद अचार को बरनी में डाल देंगे। तीन दिन हो गए हैं, अब अचार को चेक कर लेते हैं। अचार में तेल कम लग रहा है, इसीलिए इसमें तीन कलछी तेल डाल देते हैं। अचार में तेल अच्छे से डालें, क्योंकि अचार में तेल अच्छे से डालने से आप अचार को ज़्यादा टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए, Kabuli chana भी अच्छे से फूल चुका है। अचार बनके तैयार है। अब आप इसे खा सकते हैं, पर दस दिनों बाद खाएँगे तो आम थोड़े पक जाएँगे और अचार अच्छे से तैयार हो जाएगा। अब अचार को सूखी बरनी में डाल दें। ध्यान रखें कि बरनी में बिल्कुल भी पानी ना हो। अब मैं आपको एक सीक्रेट बताती हूँ कि जिससे कि अचार कई सालों तक हरा रहेगा। कि आप अचार को कभी भी धूप में ना रखें, क्योंकि धूप में रखेंगे तो अचार का कलर चेंज हो जाएगा। अगर आपको अचार को लंबे समय तक चलाना है तो इन बातों को ध्यान रखिएगा कि अचार में बिल्कुल भी पानी ना जाए। ध्यान रखें कि आप सूखे चम्मच से अचार निकालें और अचार की बरनी का ढक्कन टाइट पैक करें ताकि अचार में बिल्कुल नमी ना जाए और आप अचार लंबे समय तक खा सकें।
मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।